कोरोना वाइरस नाम का एक नया वाइरस COVID-19 नाम की बिमारी फैला रहा है कोरोना वाइरस का संक्रमन आसानी से होता है और ये तीजी से सारी दुनिया में फैल रहा है COVID-19 गंबीर हो सकता है और सास लेने पर असर डाल सकता है यह फेवडों में गंबीर संक्रमन्ट पैदा कर सकता है अपने आपको, अपने परिवार को, अपने समुदाय को सुरक्षित रखना आवश्चक है COVID-19 के लक्षन दिखाई देने में 2-14 दिन लग सकते हैं आम तोर पर इसके प्रमोख लक्षन ये है बुखार, सूकी खासी या ठकान कई लोगों और बच्चों में हलके लक्षन दिख सकते हैं बिमार व्यक्ति के खासने या चीकने पर छोटी संक्रामक बूंदे COVID-19 को फैलाती है ये बूंदे अधिक दूर नहीं जाती लेकिन ऐसी सतहों पर गिर सकती हैं जो आपके संपर्क में आ सकती है इसके बाद यदि आप अपनी आखें, नाक या मूँ छू लें तो आपको संक्रमन हो सकता है खुद को और दूसरों को COVID-19 से बचाने के लिए अपने परिवार के बाहर की लोगों से नस्दी की संपर्क से बचे अपने और उनके बीच एक से दो मीटर का फासला बनाए रखें यानि कम से कम दो बाहूं की दूरी अपने हाथ बार बार साबुन और पानी से 20 सेकिंड से अधिक समय तक धुए या अलकोहॉल आधारित हैंड सानिटाइजर का उपियोग करें सुरक्षित रहें कुछ बेहतर करके दिखाएं करेंग से अधिक सानिटाइजर कर दो बाहूं को लगतार सानिटाइजर का या रखें चलोग। करेंग रखें थाभक करें बाहूं